हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स चर्चा करते हैं HP TGT commission के बारे में। तो फ्रेंड्स HP TGT commission का रिजल्ट अभी तक डिक्लेयर नहीं हुआ है और जो HP TGT commission का जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर होने की संभावनाएं अब टीजीटी टीजीटी आर्ट्स का जो रिजल्ट है वो आपको मार्च सेकेंड और थर्ड वीक वीक में देखने को मिल सकता है। इसके साथ साथ टीजीटी नॉन मेडिकल और मेडिकल का जो रिज़ल्ट है वो आपको थर्ड वीक ऑफ फेब, ठीक है, थर्ड वीक फेब मंथ में देखने को मिल सकता है, जहाँ फिर first week of March month में। तो friends HP TGT arts का जो कमीशन हुआ है उसका लेवल था मॉडरेट टू टफ, हमने प्रीवियस वीडियो में भी डिस्कस किया था। इसके साथ साथ जो टीजीटी नॉन मेडिकल और मेडिकल के जो एग्ज़ाम हुए हैं उनका भी जो लेवल था वो मॉडरेट काउंट किया गया है। आइए चर्चा करते हैं HP TGT आर्ट्स के बारे में। तो HP TGT आर्ट्स का जो एग्ज़ाम हुआ था वो हुआ था थर्टीन दिसंबर को, और जो इस बार का जो लेवल था वो मॉडरेट टू टफ आया है। और इसमें इस बार लगभग हर टॉपिक से जो क्वेश्चंस पूछे गए थे वो अच्छी, अच्छे क्वेश्चंस थे और हर एक ऐसा क्वेश्चंस टाइम टेकिंग था। आपने देखा होगा कि अगर पॉलिटी से कोई क्वेश्चंस आया है वो भी काफ़ी टाइम टेकिंग था, हमें उस क्वेश्चंस के बारे में सोचना पड़ रहा था। इसके साथ साथ जो सबसे ज़्यादा टफ सेक्शन देखने को मिला है वो हिस्ट्री से देखने को मिला है। हिस्ट्री और ज्योग्राफी के साथ साथ जो इकोनॉमिक्स कॉमर्स का जो सेक्शंस हैं, ये कुछ ऐसा सेक्शन थे इनसे जिनसे मैक्सिमम क्वेश्चंस टफ पूछे गए थे। अब देखो फ्रेंड्स, जब भी एग्ज़ाम का लेवल टफ होता है तो कट ऑफ जाने के जाने की संभावनाएं उतनी ही कम होती हैं, ठीक है। इसके साथ आपको पता होना चाहिए कि जो इस बार का जो कंपटीशन था, कंपटीशन का जो लेवल था वो काफ़ी हाई था, ठीक है, कंपटीशन का लेवल हाई था। रीज़न ये है कि इसमें इस बार जो टीजीटी आर्ट्स का जो कमीशन हुआ था उसमें TGT non medical, TGT medical, TGT arts, इन तीनों कमीशंस में आपको वन ईयर का टाइम मिला था।
वन ईयर का टाइम कैसे मिला आप सभी को पता होगा। ये कोरोना वायरस चला हुआ था और कोरोना वायरस की वजह से एग्ज़ाम लगातार डिले होता जा रहा था। इसके साथ साथ फिर इसके, इसमें केसेस की सुनवाई भी हुई। तो इन सभी को देखते हुए ये जो एग्ज़ाम था, ये दिसंबर में कंडक्ट करवाया गया टीजीटी आर्ट्स का, और जो नोटिफिकेशन आई थी वो फेब मार्च में आई थी नोटिफिकेशन इसकी। तो आप देख लीजिए, जब इतना ज़्यादा टाइम मिलता है तो नेचुरल है कि इसमें जो स्टूडेंट थे वो काफ़ी प्रिपेयर थे। लेकिन ये जो टीजीटी आर्ट्स का जो कमीशन हुआ है, इसमें अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन पूछे गए थे। स्टूडेंट ने तैयारी तो अच्छी की थी, लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चन ऐसे थे जो अनएक्सपेक्टेड थे, जिसके बारे में स्टूडेंट ने अपने आप को प्रिपेयर किया ही नहीं था, क्योंकि इसमें ऐसे क्वेश्चन थे जो आमतौर पर सिविल सर्विस के एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, सिविल सर्विस के एग्जाम में पूछे जाते हैं और आमतौर पर इसमें जो मैक्सिमम स्टूडेंट होता है ऐसे क्वेश्चंस को इग्नोर कर देते हैं। ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस को इग्नोर कर देते हैं। इस बार कुछ, इस बार जो टीजीटी आर्ट्स के कमीशन में जो वैकेंसी है वो थ्री जीरो सेवन है और जो 2019 का कमीशन हुआ था उसमें 490 प्लस थी, लेकिन उसमें टाइम कम मिला था। ठीक है, 2019 के कमीशन में टाइम कम मिला था। इन सभी को ध्यान में रखते हुए जो एक कट ऑफ आपको जो देखने को मिलेगी वो आपको जनरल कैटेगरी की 43 से लेकर के 50 के बीच में आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, और जो एससी की है तो एससी की कट ऑफ आपको देखने को मिलेगी 37 से लेकर के 42 के बीच में। ओबीसी की कट ऑफ देखने को मिलेगी आपको 38 से लेकर के 42 के बीच में, और जो एसटी की कट ऑफ है वो आपको इससे कम देखने को मिलेगी और इसमें 36 से लेकर के 40 के बीच में आपको ये देखने को मिलेगी। और ये जितनी भी कट ऑफ है ये कट ऑफ है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। ठीक है, ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कट ऑफ है। जब आपका एग्ज़ाम क्लियर होगा तो आपको जो कट ऑफ दी जाएगी उसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, जिसमें आप अपने डॉक्यूमेंट को चेक करवाना है, फिर उसके बाद इसकी फाइनल कट ऑफ बनेगी। ठीक है, तो उसके लिए ये कट ऑफ मैंने आपको बताई है। अब देखिए अगले कमीशन के लिए अपने आप को कैसे प्रिपेयर करना है। तो आपने जो जो गलतियाँ इस कमीशन में की है, जिन जिन क्वेश्चंस को आपने इग्नोर किया है, अब ये गलतियाँ आपने अगले कमीशन में नहीं दोहरानी है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ऐसी गलतियों को आपने अब इग्नोर करना है।
अब आपको करना क्या, अगले कमीशन के लिए आपको अप्रॉक्सीमेट सिक्स मंथ का टाइम मिल जाएगा अगर नोटिफिकेशन इसकी जो है वो अप्रैल और मई में आ गए, ठीक है। अगर अप्रैल और मई में आ गया तो आपको सिक्स मंथ का टाइम मिल जाएगा। अगर इसकी नोटिफिकेशन डिले होती है, फॉर एग्जांपल मई, जून या जून तक जाती है, तो आपको टाइम इस अभी और ज़्यादा टाइम मिल जाएगा आपको फिर, ठीक है। तो फिर एग्ज़ाम आपका अक्टूबर नवंबर में हो सकता है अगर नोटिफिकेशन डिले हुई, लेकिन आपको इतना ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा जितना आपको पिछले एग्ज़ाम में मिला था। तो फ्रेंड्स, आप अपनी तैयारी को कंटिन्यू कीजिए और इस चैनल के साथ ज़रूर जुड़िए। और इसके बारे में हमने इसके इसकी तैयारी के बारे में हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया हुआ है। अगर आपको लगता है कि हमें तैयारी कैसे करनी चाहिए तो आप उन वीडियो को देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। थैंक्स।